तो हलो फ्रेंट्स आरचल शिज्ज की वीडियो सीरीज आपका स्वागत है इस इस वीडियो में सिखिंगे ग्रेप कमांड का यूज ग्रेप कमांड का यूज किसी input को filter करने के लिए या फिर किसी text file में से कोई text string आपको search करना हो तो उसके लिए grab command का use किया जाता है चलिए इसका syntax जैकर लेते हैं syntax किया होता है इसका grab command का तो grab command का syntax परार होता है grab, फिर options, pattern और file तो सबसे पहले आपको grab command लिखना है उसके बाद में options, जो भी options आप use करना चाते हैं आपके requirement का उसा जैसे hyphen i, hyphen l, hyphen n, hyphen c, hyphen v और उसके बाद pattern जो आप input से match करोना चाते हैं या फिर वो string आपको या पे लिखना है जो आपको file से search करना है उसके बाद उस file का नाम लिखना है जिस file से आप ये string search करना चाते हैं तो सबसे बाद आपको लिखना grab command, फिर options, फिर pattern या string जो भी आपको search करना है और फिर उस file का नाम लिखना है जिस file से आप वो string search करना चाते हैं उसके बाद बाद करते हैं grab variants की तो grab के तीन variants होते हैं e-grap, app-grap और r-grap e-grap same as grab-e app-grap same as grab-f r-grap same as grab-r उसके बाद बाद करते हैं options की तो यदि आप grab command के साथ में double hyphen help option यूज करते हैं तो ये option grab command की help print करेगा यदि grab command के साथ में और कौन-कौन options यूज होते हैं और किस option का क्या use होता है या आपको show करेगा और यदि आपको check करना है कि आप grab command का कौन सा version यूज कर रहे हैं तो उसके लिए आपको grape command के साथ में hyphen capital V option यूज़ करना पड़ेगा यह आपको print grape command का जो वर्जन आप यूज़ कर रहे हैं वर्जन नंबर प्रिंट करके देगा उसके बात और बहुत सार आप्शन होते हैं grape command के जैसे hyphen V, hyphen C, hyphen N, hyphen I और hyphen L तो सबसे बेले बात करता है, hyphen V hyphen V show all the lines that do not match the search string, यानि यह उन सभी line को print करेगा, जो आपकी pattern या string से match नहीं होती यानि यदि आप किसी text file से को string search कर रहे हैं तो उस text file में से उन सभी line को print करेगा, जो जिस line में आपकी string match नहीं होती है, यानि inverse match करना हो, तब आपको grape कुमार के साथ में, hyphen V option यूज करना पड़ेगा, वसे बात करता है, hyphen C, तो hyphen C option, जो भी line match होती है उन सभी line का total number count करके, आपको return करेगा, जैनि यदि आपको किसी text file से या किसी input से कोई pattern या string match, search कर रहे हैं तो वो जो string है, उस text file या input में से, किस किस line कौण कौण से line में match होई है, उन सभी line का total number count करके, आपको return करेगा, यानि total कितनी line match होई है, यानि total कितनी line total AC कितनी line है, जिसमें वो string available है, वो total number आपको count करके, return करेगा, उसका बात करता, hyphen N option की, तो hyphen N option उसे, जो भी line match होई है, उस line के साथ में उस line का number भी प्रिंट करेगा और उसके बात बात करता है, hyphen I option तो यदि आप चाहते हैं, कि जब भी को string search करे, तो उसका case match ना करे उसके लिए आपको grab कमान के साथ में, hyphen I option यूज़ करना पड़ेगा, यदि आप grab कमान के साथ में, hyphen I option यूज़ करते हैं, तो ये, उस string को, उस text file से सर्च करेगा, और case match ना ही करेगा, यानि, upper case और lower case दोनम में, उसको सर्च करेगा, उसके बात करता है, hyphen L option की, यदि आप चाहते हैं, कि कोई string search करना जाते हैं, कि वो string कौन-कौन ची फाइल में available है, उस file का नाम क्या है, तो उसके लिए आपको grab कमान के साथ में, hyphen L option यूज़ करना पड़ेगा, hyphen L option, hyphen L option, उस file का नाम सोग करेगा, जिसमें वो string available है, चलिए हम example चाहते हैं, तो सबसे पहला example देखते हैं, to search for the given string in a file, यानि किसी एक single file से कोई literal string कैसे सर्च करते हैं, उसका syntax रहेगा, तो grab कमान, उसके बाद में string, और उसके बाद में उस file का नाम लिखना, जिस file से आपको string सर्च करना है, तो चलिए इसको example सही देखते हैं, testing purpose के लिए मैंने slash etc के अंदर एक dietary बना रही है, और उस dietary में कुछ files बना रही है, उन files के through हम grab कमान को use करेंगे, तो सबसे पहले हम कुछ dietary remove करते हैं, आपर कुछ files है, अब मुझे को string search करना जैसे, grape, और उसके बाद में उस string को लिखना है, जो string आप search करना चाते हैं, और किस file से search करना चाते हैं, उस file का आपको नाम लिखना है, तो देखिए, जिस भी line में, myfile.txt की जिस line में, apple string match हुई है, उन सभी line को प्रिंट करके दे रहा है, जैसे total 3 एस line है, जिसमें apple string available है, अब हम उस file का content show करते हैं, तो देखिए, इतनी सारी line है, और उस line में, से कैवल्टीन एस line है, जिसमें यह string available है, तो इस परकार आप किसी single file से, को string search करना चाते हैं, इस परकार आप कर सकते हैं, अब हमें क्या करना है, कि मैं multiple file से search करना है string, को string multiple file से कैसे search करते हैं, वह देखते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको ग्रेप कमान लिखना है उसके बाद में वह स्ट्रिंग लिखना है और उसके बाद लिखना है, तो जिस डायटिम में आप काम कर रहे हैं, तो उस डायटिम में जितनी फायल होगी, उन सभी फायल में ये स्ट्रिंग सर्च करेगा, तो देखिए, उसे टोटल ऐसी तीन फायल मिली है, जिसमें ये एपल इस्ट्रिंग अवेलिबल है, जैसे माइफायल 2.txt, उसके लिए आपको यह command यूज़ करना पड़ेगा और उसके बाद आप सबी फाइलों से search ना करके एक given pattern आप यूज़ करना चाहते कि जिस फाइल करना उस pattern से match हो उस फाइल चाहिए तो उसके लिए देखिए सबसे मेल आपको grab command यूज़ करना है उसके बाद वह string लिखिए जो आपको search करनी है उसके बाद जैसे में चाहता हूं कि जिस फाइल का नाम my file से start हो रहा हो उस फाइल में यह search करें तो उसके लिए my file और start तो यह command क्या करेगा कि जो भी file जिस फाइल का नाम my file से start हो रहा है यह उन सबी फाइल में यह string search करेगा तो देखिए जिस फाइल म में यह स्ट्रिंग सर्च करेगा और उसका आउर्पूट आपको सो करेगा तो देखिए टॉटल एसी दो फाइल है इसको मिली जिसमें इस्ट्रिंग एवलेबल है माइफाइल 2.txt और माइफाइल.txt तो इस परकर आप पैटर्न को यूज करते हैं भी मल्टिपर फाइल से सर सर्च कर सकते हैं और सिंगल फाइल से कैसे सर्च करते हैं वह भी इस वीडियों हमने सीखा तो इस वीडियों इतना ही थैंक्स पर वाजिंग